हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ Shaheen Syed, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे चटपटा चटकारेदार मुरादाबाद का बहुत ही फेमस yakhni pulao, जो कि खाने में इतना टेस्टी होता है ना कि बस आप इसको खाते ही नहीं थकेंगे। मैंने इसको प्रेशर कुकर में बनाया है, बिल्कुल परफेक्ट सी रेसिपी है, instant and quick one pot rice. चलिए बनाते हैं Muradabadi Pulao. इसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है एक टीस्पून सौंफ, एक टीस्पून भरकर धनिया, आधा चम्मच लिया था ज़ीरा, दस से बारह लिया है काली मिर्च। अगर आपके पास धनिया, ज़ीरा, सौंफ और काली मिर्च का पाउडर अवेलेबल है तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे ग्राइंडिंग जार में ट्रांसफ़र कर लिया है इसको और उसको हमने ग्राइंड कर लेना है। और वही पाउडर मैंने यहाँ ऐड कर लिया है आधा किलो चिकन पर। साथ साथ एक छोटा चम्मच नमक, एक टेबलस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट, पाँच से छः हरी मिर्च दरदरा कूट कर या चॉप करके ऐड कर लें। ये मैंने लिया था आम का अचार, आप इसके जगह पे कोई भी दूसरा अचार ले सकते हैं, बस मीठा अचार नहीं यूज़ करना है। पाव कप दही और थोड़ा सा नींबू का रस, इससे ये बहुत चटपटा बन के तैयार होता है। तो अचार मेरे पास तो आम का अवेलेबल था, ज़्यादा करके तो हरी मिर्चों का ऐड किया जाता है, तो डिपेंड करता है, अगर आपके पास हरी मिर्च है तो आप वो ऐड कर लें। उसको मैंने मिक्स करके दस मिनट मैरिनेट किया था। कुकर में घी और तेल गरम कर लें, साथ में ऐड करेंगे दालचीनी, हरी इलायची, बड़ी इलायची, थोड़ा सा जावित्री लिया है, बादियान और लिया था लौंग। बस अच्छी तरह से ये गर्म हो जाए, इसमें ऐड करेंगे तीन मीडियम साइज़ का प्याज, स्मॉल टू मीडियम, बहुत ज़्यादा बड़ा है अगर तो आप एक या डेढ़ ले लें और इसको फ्राई कर लें इस तरह से। जब ये थोड़ा ब्राउन हो जाता है ना, तब हम इसमें ऐड कर देंगे ये मैरिनेट किया हुआ चिकन। बहुत ज़्यादा ब्राउन करने पर पुलाव का कलर ज़्यादा ब्राउन हो जाएगा, इसलिए बहुत ओवर ब्राउन नहीं करना है, बस थोड़ा सा ब्राउन कर ले और चिकन ऐड करके मिक्स कर ले। दही और चिकन जो है ना वो अपना पानी रिलीज़ करेंगे, इसलिए मैंने यहाँ पे पानी ऐड नहीं किया था। कवर करके बस दो विसल लगाया है और उसके बाद फ्लेम ऑफ कर लिया है। पूरा ठंडा हो जाए कुकर तो आपने खोल लेना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे थोड़ा सा पानी था तो फ्लेम हाई करके मैंने पानी को ड्राई कर लिया है और बीच में ऑयल सेपरेट हो गया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे राइस। कुकर में जब आप राइस बनाते हैं तो राइस को भिगोने की ज़रूरत नहीं, बस धोकर इंस्टेंट ही मैंने ऐड कर लिया है। डेढ़ ग्लास यानी कि आधा किलो राइस था तो मैंने ऐड किया है दो और सवा दो के आसपास पानी। सवा दो इज़ परफेक्ट मेजरमेंट है, ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है। और नमक ऐड करेंगे चावल के हिसाब से, हमने पहले चिकन में ऐड किया था। कुकर में अगर आप बना रहे हैं तो पानी का मीज़ान जितना आप कम रखेंगे उतना ही चावल अच्छा बनेगा। बहुत अच्छे से उबाल आ जाए तभी आपने लिड कवर करना है मिक्स करने के बाद। और फिर उसमें मैंने दो से तीन विसल लगा के फ्लेम ऑफ कर लिया है। ऑफ़ करने के बाद जब वो ठंडा हो गया तो मैंने खोल कर यहाँ पे गार्निश कर लिया है। थोड़ा सा मैंने हरा धनिया लिया था। Food colour आप पानी में मिक्स करके ऐड कर सकते हैं या लिक्विड, मैंने यहाँ पे पाउडर वाला लिया था इसलिए थोड़ा थोड़ा पानी उस पर ऐड कर लिया ताकि अंदर तक कलर मुड़ जाए। और फिर मैंने ऐड किया था देसी घी। देसी घी से बहुत अच्छा टेस्ट एनहांस होके आता है, चावल भी खिले खिले बनते हैं और एक बहुत अच्छा अरोमा आता है उसमें। और मैंने ऐड किया है थोड़ा सा garam masala powder और चटपटा फ्लेवर देने के लिए चाट मसाला। बस इसको कवर कर लेते हैं। गैस का फ्लेम ऑफ ही है। पाँच मिनट का रेस्टिंग टाइम दिया था, उसके बाद मैंने अभी खोला है। तो ये देखिए परफेक्ट ये बन के तैयार हुआ है। एक बार हम इसको मिक्स कर लेते हैं। जो मैंने इसमें पानी ऐड किया था वो क्वांटिटी बिल्कुल परफेक्ट थी। ये देखिए, अगर डेढ़ ग्लास चावल है तो दो सवा दो से ज़्यादा पानी ऐड मत करिएगा। तो चलिए इसको सर्व कर लेते हैं। इसको आप कचुम्बर, दही रायता, टमाटर की चटनी के साथ सर्व करिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, प्लीज़ बगैर सब्सक्राइब किए बिल्कुल भी मत जाइएगा। आप किस मुल्क से मेरा वीडियो देखते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपके फीडबैक और कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहता है। तो बस आज के लिए इतना काफ़ी है। फिर मिलूंगी एक और नई और ताज़ा रेसिपी के साथ। तब तक इजाज़त चाहती हूँ। Thank you so much, take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।